हाँ जी, तो कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। इसके लिए हमने कढ़ाई में डाला है थोड़ा सा ऑयल और अब हम लेंगे ये हरी मिर्च, अदरक और धनिया पत्ती का कुटा हुआ पेस्ट। तो बहुत बारीक से नहीं, बस इसे हल्का सा दरदरा सा कूट कर हमें लेना है। और ऑयल में डालकर हम इसे तीन से चार मिनट पहले भूनेंगे, इसमें जब तक कि अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। तो कभी-कभी क्या होता है ना कि रोज़ की वही रोटी सब्जी से मन ऊब जाता है, मन होता है कुछ हट कर अलग चटपटा सा बनाया जाए, तो आप आसानी से ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। तो जब ये भुन जाए थोड़ा सा ये मसाला, तब हम इसमें डालेंगे उबले हुए आलूओं को मैश करके। तो बहुत सिंपल रेसिपी है और बहुत छोटी सी वीडियो है, तो पूरा ज़रूर देखिएगा। आलू डालने के बाद अब इसे हम एक दो मिनट भूनेंगे, उसके बाद डालेंगे इसमें कुछ मसाले। तो पहले डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर, बिल्कुल थोड़ा सा धनिया का पाउडर और थोड़ा सा डालेंगे सब्जी मसाला या पाव भाजी मसाला या कोई भी एक चटपटा मसाला जो हो आपके पास आप डाल सकते हैं इस समय। तो बहुत ही हमें टेस्टी मज़ेदार सा ये आलू का चटपटा मिक्स बनाना है। इसके लिए डाला हमने हरी मिर्च, अदरक और धनिया पत्ती का पेस्ट, उसे भून कर डाला है आलू और आलू को एक मिनट भूनने के बाद उसमें डाला नमक और सभी सूखे मसाले स्वाद के अनुसार और इसे और दो तीन मिनट भूनेंगे और बहुत ही चटपटा सा आलू का ये मिक्सचर हमारा रेडी हो जाता है। इस मिक्सचर से आप बहुत सारी कई रेसिपीज़ बना सकते हैं। तो आज हम बना रहे हैं आलू का पराठा, पर बिल्कुल ये अलग स्वाद वाला आलू का पराठा बनता है। आप ज़रूर एक बार इस तरीके से ट्राई करके देखिए। तो मैंने ये ले लिए है आटे की लोई, जो रोटी के लिए हम आटा गूंथते हैं बिल्कुल वही ये लोई है। और इसमें हम आलू के मिक्सचर को भर कर इसे बेल लेंगे और बस पराठे की तरह जैसे आप घी ऑयल लगाकर सेकना चाहें वैसे सेक लेते हैं। तो ऐसे तो आलू का पराठा हर कोई बनाता है, पर ये जो धनिया पत्ती के साथ हरी मिर्च अदरक का पेस्ट बना करके इससे आलू का पराठा बनाते हैं, बहुत ही टेस्टी सा ये पराठा बनता है। तो ज़रूर आप एक बार इस तरीके से बना करके देखिए, एकदम आसान तरीके से बहुत टेस्टी ये आलू का पराठा बनेगा bina pyaj लहसुन वाला। तो मैंने पराठे को बेल कर डाल दिया है सेकने के लिए तवे पर और इसे ऑयल डालकर अच्छे से उलट पुलट कर हम सेक लेंगे। तो ये जो पराठा बनता है आलू का, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चटपटा सा होता है। इसे अपने पसंद के अनुसार आप चाहे तो ऑयल लगाकर या घी लगाकर जैसे चाहे सेक सकते हैं। बस अच्छे से दबा दबा कर इसे सेकना है थोड़ा क्रिस्पी होने तक। तो उलट पुलट करके हम इसे सेक लेते हैं। आपके पास उबले हुए आलू रखे हो तो कभी भी इसे झटपट से बना सकते हैं सुबह या शाम के नाश्ते में। और आलू का पराठा हर कोई इसे लगभग बनाता है, पर सबकी अलग-अलग रेसिपी होती है। तो एक बार ज़रूर इस तरीके से आप ये रेसिपी ट्राई कीजिए, बहुत टेस्टी पराठा बनेगा। तो मैंने बना लिए हैं तीन चार पराठे और इसके साथ सर्व किया था हरे टमाटर की चटनी को। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए।